मध्यकालीन भारत के इतिहास में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम ये सभी मध्यकालीन भारत से संबंधित, मध्यकालीन इतिहास से संबंधित हम महत्वपूर्ण प्रश्नों को जानेंगे जो कि सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स, SSC, CGL, RRB, RPF सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। आज का हमारा पहला प्रश्न है, बिलग्राम के युद्ध को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? बिलग्राम के युद्ध को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो कन्नौज के युद्ध के नाम से जाना जाता है। बिलग्राम के युद्ध को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो कन्नौज के युद्ध के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, अकबर के समय भारत में किस प्रसिद्ध महिला शासक का शासन था? अकबर के समय में भारत में किस प्रसिद्ध महिला शासक का शासन था? तो रानी दुर्गावती का शासन था, रानी दुर्गावती का शासन था तब। अगला प्रश्न है, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत बौद्ध विहार की तरह है? अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत बौद्ध विहार की तरह है? तो पंचमहल जो है यह अकबर द्वारा बनवाई गई है। पंचमहल जो है यह अकबर द्वारा बनवाई गई है और यह जो है बौद्ध विहार की तरह है, यह जो है बौद्ध विहार की तरह दिखती है। अगला प्रश्न है, अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध किसके साथ स्थापित किए? अकबर ने सबसे पहले जो है विवाह किससे किया? तो यह जो है कछवाहों के साथ किया था। कछवाहा जो थे इनके साथ जो है अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध जो है स्थापित किए थे। अगला प्रश्न है, औरंगजेब ने दक्षिण में किन दो राज्यों को विभाजित किया? औरंगजेब ने दक्षिण में औरंगजेब ने दक्षिण में किन दो राज्यों को विभाजित किया? तो बीजापुर व गोलकुंडा को औरंगजेब ने दक्षिण में बीजापुर व गोलकुंडा को विभाजित किया। ये दो राज्य थे और इनको औरंगजेब ने विभाजित किया। अगला प्रश्न है, किस मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी? किस मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा जो है फारसी में लिखी? तो जहांगीर ने लिखी। जहांगीर ने, जहांगीर एक मुगल बादशाह थे और इन्होंने जो है अपनी आत्मकथा जो है फारसी में लिखी थी। अगला प्रश्न है, किस विद्वान मुसलमान का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण योगदान है? किस विद्वान मुसलमान का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण योगदान है? तो महत्वपूर्ण जो योगदान है यह है अब्दुल रहीम खान ए खाना। अब्दुल रहीम खान ए खाना का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। अगला प्रश्न है, दास प्रथा का अंत कब और किसने किया? दास प्रथा का जो अंत है यह कब और किसने किया? तो पंद्रह सौ बासठ में अकबर ने किया। दास प्रथा का जो अंत है यह जो है पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अकबर ने किया था। अगला प्रश्न है, किस शासक ने नूरुद्दीन की उपाधि धारण की? किस शासक ने नूरुद्दीन की उपाधि धारण की? तो जहांगीर ने जो है नूरुद्दीन की उपाधि जो है जहांगीर ने धारण की थी।
अगला प्रश्न है, किसने निसार नामक सिक्के का प्रचलन किया? किसने निसार नामक सिक्के का प्रचलन किया? तो जहांगीर ने, जहांगीर ने निसार नामक सिक्के का प्रचलन किया, जहांगीर ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस शासक ने न्याय के लिए अपने महल में सोने की जंजीर लगवाई? किस शासक ने न्याय के लिए अपने महल में सोने की जंजीर लगवाई? तो जहांगीर ने लगवाई थी। किस शासक ने न्याय के लिए अपने महल में सोने की जंजीर लगवाई? तो जहांगीर ने जो है अपने महल में सोने की जंजीर लगवाई थी। अगला प्रश्न है, मयूर सिंहासन का निर्माण किसने कराया था? मयूर सिंहासन का निर्माण किसने कराया था? तो शाहजहां ने कराया था। मयूर सिंहासन का निर्माण किसने कराया था? तो शाहजहां ने मयूर सिंहासन का निर्माण कराया था। अगला प्रश्न है, अगला और लास्ट प्रश्न है, ताजमहल के निर्माण में कितना समय लगा था? ताजमहल के निर्माण में कितना समय लगा था? तो 22 वर्ष लगे थे दोस्तों। यह जो संख्या है काफ़ी ज़्यादा है, 22 वर्ष। ताजमहल के निर्माण में जो लगा था समय यह था 22 वर्ष। धन्यवाद।